ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी आलू के पापड़। तो देखिए कि ये हमने कैसे बनाए हैं, इतने टेस्टी, इतने यम्मी कि ये खा करके आप लोग खुश होने वाले हैं, इतने टेस्टी। तो ये पुराने तरीके से बनाएंगे, जैसे पुराने के तरीके से बनाए जाते थे। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देख लीजिए, हमने ले लिया है आधा केजी आलू। देखिए हम आप लोगों को रेसिपी में थोड़ी-थोड़ी चीज़ें बना करके बता रहे हैं, क्योंकि हम अपने घर में बनाते रहेंगे पहले, लेकिन वीडियो में इतना सारा नहीं हो सकता है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा बताते हैं आपको। तो ये देखिए इस तरह से आलू हमारे ठंडे हो चुके थे गाइस। तो इनको हम कर लेंगे ग्रेट सारे आलू। एक बात गाइस और बता दें, हमारे दो बच्चे हैं, छोटे-छोटे हैं, तो उनको भी देखना पड़ता है, इस वजह से हम ज़्यादा रेसिपीज़ वगैरह ज़्यादा ज़्यादा आइटम नहीं बना सकते, तो थोड़ा-थोड़ा आप लोगों को दिखाते रहते हैं। जैसे ही मौका मिलता है हम वैसे वीडियो बना लेते हैं। तो ये देखिए आलू हमारे ठंडे हो चुके थे पूरी तरह से, तो हार्ड हो जाते हैं। इत-, और पापड़ों के लिए हमको चाहिए एकदम स्मूथ, इस एकदम स्मूथ पेस्ट चाहिए था, ठीक है, डो चाहिए था। इसलिए देखिए हमने कद्दूकस कर लिया है ग्रेटर से, तो उसके जो बड़े-बड़े टुकड़े नहीं होंगे। अब क्या करेंगे, हम एक फ्लैट तरीकी कटोरी ले लेंगे, जिसकी सहायता से हम इस तरह से आलूओं को घिस देंगे अच्छे से। जितना अच्छे से आलू घिसा होगा उतना ही अच्छा पापड़ का भरता बनकर तैयार होगा। तो इसी तरह से हम सारे घिस लेंगे। देखिए ग्रेट करने से कोई टुकड़े आलू के बड़े रह भी नहीं जाएंगे और आप घिसेंगे तो आसानी से घिस जाएंगे। तो देखिए इस तरह से बैटर हमको चाहिए, जैसे हमने आपको दिखाया। बैटर बनके तैयार है। तो अब इसमें हमने डाल दिया है ज़ीरा, अपने हिसाब से आप जितना डालें, चिली फ्लेक्स और टेस्ट के हिसाब से नमक। लेकिन एक चीज़ का याद रखें, पापड़ों में नमक थोड़ा सा कम ही ऐड करें, क्योंकि सूखने के बाद नमक इसमें ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो अब इसको हम मिला लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे हरी धनिया। धनिया की हम पत्तियाँ पत्तियाँ लेंगे, डंठल बिल्कुल नहीं लेंगे। तो गाइस इनको हम करेंगे एकदम मिक्स सारा कुछ। तो ये देखिए मिक्स कर चुके हैं। तो अपने हाथों पर लगा लेंगे ऑयल और इनकी बनाएंगे बॉल्स, ठीक है। छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। बहुत जितना हैवी आपको पापड़ चाहिए, मतलब जितना बड़ा आपको पापड़ चाहिए आलू का, बस उसी तरह से आप बॉल्स बना लीजिए। तो ये देखिए हमने बना करके तैयार कर ली हैं अपनी बॉल्स। ऐसे ही सारी बना के तैयार करेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारी बन करके तैयार हो गई हैं सारी बॉल्स। तो चलिए बनाते हैं पापड़। ये देखिए गाइस हम पापड़ बनाने के दो तरीके बताएंगे। तो उसमें देखिए एक तरीका तो ये है कि एक छोटी सी पन्नी ले ली है और दूसरी हमने ले ली बड़ी पन्नी, जिस पर हमें अपने पापड़ डालने हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, तो हमें क्या करना है, अब देख सकते हैं ऐसे पोंछ देंगे अपनी पॉलीथीन को अच्छे से। फिर हम करें इसमें लगाएंगे ऑयल। ये देखिए इस तरह से ऑयल लगाएंगे जहाँ पर पापड़ हमको रखना है वहीं पर रख दी हमने। ऑयल लगाने के बाद रख देंगे इसमें एक लोई जो हमने बना करके रखी है आलू के भरते की। तो ये देख सकते हैं इस तरह से आलू के भरते की लोई रख देंगे। तो ये देखिएगा इस तरह से हम दूसरी अपनी पन्नी जो हमने छोटी पन्नी ले रखी है उसमें भी हम रख लगा लेंगे ऑयल, और जिस तरफ ऑयल लगाया है वो हम आलू के ऊपर रख देंगे इस तरह से और हल्का सा प्रेस करेंगे। और अब देखिए हम ले लेंगे इस तरह की पत्थर की चौ, हमारे पास पत्थर की चौकी है, आपके पास जो भी भारी चीज़ हो हल्की सी उसको ले करके ऐसे उस पर रख देना है आलू पर, हल्का सा प्रेस करना है। तो ये देखिए हमारा पापड़ बनकर तैयार है। अगर आपको लगे कि आपका पापड़ मोटा है तो दोबारा फिर से हम इसको चौकी को रखेंगे इसके ऊपर और इसको प्रेस कर देना है। और अगर थोड़ा सा दिक्कत है कि मोटा है या एक तरफ पतला हो गया एक तरफ मोटा हो गया, तो उसको हमें क्या करना है, बराबर से भारी चीज़ रखनी है, ठीक है। अगर जिसके पास पापड़ वाली मशीन है तो वो भी तरीका बताएंगे उसमें कैसे बनाना होता है। तो ये देखिए अच्छे से पापड़ बन करके तैयार हो गया है हमारा। तो ये देखिए दूसरी लोई ले ली थी हमने और इस तरह से हाथ से बढ़ाते हुए भी बना सकते हैं जैसे कि पुराने में बनाया जाता था। तो ये देखिए दोनों पापड़ बन करके तैयार हैं। इसी तरह से हम पापड़ बना लेंगे। और अब एक देखिए तरीका जो मशीन से जो लोग बनाते हैं, इस तरह से पॉलीथीन ले लेते हैं, ठीक है। इस पर लगाया ऑयल, तो ये देखिए इस तरह से रखेंगे लोई को, और जो दूसरा पर, दूसरा जो है पन्नी दूसरी तरफ का है वो इस तरह से रखेंगे और मशीन के अंदर दबा देंगे। फ़िलहाल हमारे पास अभी मशीन नहीं है तो हम चौकी से ही बनाएंगे। तो देखिए जैसे चौकी को हम इस पर प्लेस करते हैं उसी तरह से पापड़ वाली मशीन के बीच में रख करके हमें ऐसे प्लेस कर देना। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, जिधर हमारा मोटा या पतला होगा उसको हम सही कर लेंगे, हाथ से ठीक कर लेंगे, इवन कर लेंगे। और उसके बाद में हम देखिए इस पन्नी को थोड़ा सा खोलेंगे हल्के से, ये देख सकते हैं गाइस इस तरह से देखिए धीरे धीरे करके पन्नी खोल लेंगे हम अच्छे से और इसको हम अपनी दूसरी पन्नी पर चिपका देंगे। देख सकते हैं गाइस ये पापड़ बहुत जल्दी सूख कर तैयार होते हैं, अच्छी सी धूप निकल आए अपने ही आप छूट भी जाते हैं, बहुत ज़्यादा छुटाना भी नहीं पड़ता है। बस इसका ध्यान यही है कि अच्छे से आप पन्नी पर ही चिपकाएं या फिर सिलिकॉन बेस जो मैट्स आती हैं उन पर लगाएं। तो ये देखिए इसी तरह से हम सारे के सारे पापड़ बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए दूसरी लोई हमने ले ली है, उसको भी हम फिर से ऐसे रखेंगे और देखिए जो भारी चीज़ लेते हैं उसको एक समान रखना है, किसी तरफ ये नहीं होना चाहिए कि किसी तरफ ज़्यादा दबाव पड़ गया और किसी तरफ कम दबाव पड़ा। जो जिधर कम दबाव पड़ेगा उधर हो जाएगा मोटा, और जिधर ज़्यादा दबाव पड़ जाएगा तो उधर हो जाएगा पतला। तो उसको हाथ से हम ऐसे इवन कर लेंगे इसी तरह से, देख सकते हैं गाइस। एक बात और हम गाइस कहना चाहेंगे कि हम अभी आपको जो भी पापड़ और कचरी बनाना बता रहे हैं उनको हमने भून कर नहीं बताया है। बस जैसे ही हमारे पापड़ और कचरी सूखते हैं तुरंत हम आपको भून कर दिखाएंगे, ठीक है। क्योंकि होली का टाइम है तो होली से, इसीलिए हम होली से इतने दिन पहले आपको ये रेसिपी दे रहे हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि आप सबको बनाना भी होगा, दूसरी बात हमें दिखाना भी है। तो ये देखिए इस तरह से हम सारे के सारे पापड़ बना करके तैयार करेंगे। तो ये देखिए गाइस सारे पापड़ हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। अब जब ये सूख जाते हैं, अभी हमने मॉर्निंग के टाइम पर ये पापड़ बनाए हैं करीब दस बजे के करीब, तो हम इसको दिखाएंगे शाम में कि ये कैसे होते हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस शाम के टाइम के ये देखिए पापड़ कि ये कैसे हैं। अभी ये पूरी तरह से सूखे नहीं हैं, बट पूरी तरह से सूखते हैं फिर हम आपको इनको भून कर दिखाएंगे अपनी अगली वीडियो में। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.